नमस्कार दोस्तों मैं अटल आपके यहां पटना मेडिकल कोलेज अस्पताल से नर्सिंग ओफिशल नमस्कार दोस्तों मैं बभलु कुमार स्वास परवंदक PMCH पटना नमस्कार दोस्तों मैं एक छोटा वो केमिस्ट PMCH मेंगेड अपोजिट अपोजिट तरह दो पीएंगेड नाम मेरा सेद इजाजु लाग नमस्कार दोस्तों अब हम आपको कोरोना वाइरस के बारे में बताने जा रहा है कोरोना वाइरस यह संकर्मन बीमारी है जो मानव पसू दोनों में सर्दी जुखाम से संबनित बीमारी का संकर्मन करता है लक्षन अचानक बुखाराना, खांसी होना, उल्टी होना, सास लेने में परेशयनी, दस्त और निमोनिया ज्यान देने वाली बात क्या है इसे संकर्मन के कारण नीमोनिया गंबी रुपधारन कर लेता है जिससे किडिनी डेमेज हो जाती है और मर्तिव हो जाती है तुरंत इंसान की तो जैसा कि आप लोगों दोसों जाड़ रहे हैं कि करोना भाइरस पुरी देश और दुनिया में अपना पाम फहला चुका है या बहुत ही जानलेवा बिमारी है यह नेपाल, इंडोनेसिया, वियतनाम, मलेसिया, चाइना, हौंकॉम एवं सिंगापूर को अपने चपेट में पूरी तरह से ले चुका है एवं वहां से आने वाले यात्रियों से संपर्क रखना खत्रे से खाली नहीं है अता आप लोगों से निवेदन है कि ऐसे मरीजों के में लक्षन पाया जाने पर उनसे दूरी बनाये रखे एवं अभिलंग नजदी की चिकिस्य संसान से संपर् के लिए आप मास्क का परियोग करना न भूले एवं उनसे दूरी बनाये रखे साथी संबहों तो घड से बाहर भ्रमन नहीं करें खास्ते चीक्ते समय पेपर एवं रुमाल का इस्तमाल करना कभी न भूले साथी आप लोगों को बतलाना चाहेंगे कि स्वास्तमंदी किसी अगर इस परकार का लक्षण आपको कहीं भी किसी इंचान में दिखाई देता है तो तुरंग नजदी की अस्पताल से संपर करना आपको बाइव इससे घबराने की जरुवत नहीं है सिर्फ बचाव करने की जरुवत है घबराएंगे तो आपको देखकर दूसरे लोग भी इसके बचाव का परियोग करें और बचाव में जो हमारे साथी बाई बता रहा है कि तुछ पेपर या हैंकी का या रुमाल गाया चीखने के समय इसका परियोग करना है और कुछ नहीं हो तो गाउंस देहात में अगर जहां पर उपलब्द ना हो तो कपड़ा भीना कर रु जार करना है और उसको पर दोस्त कर देना इस को रोना वाइरस को इससे घवराने की कतरी जरूरत नहीं है तो दूसरे लोग और आप से ज्यादा परिशान हो तो दोस्तों आपको एक बात पता चल गए कि बचाव हुए है तो अभी हम लोगों को यही द्यान रखना की से कैसे बचा जा सके सारी चीज़े आपको बता दी गई है धन्यवाद